Hello friends, this is Pawan Sharma, a very good afternoon. आज मैं आपको थोड़ा सा लाइव मार्केट में ट्रेड्स को कैसे हैंडल करना चाहिए वो बताऊंगा। एंट्री एग्जिट नहीं, एंट्री एग्जिट में आपको एक दो दिन में आपको और सिखा दूंगा, मे बी ऑन मंडे जब लाइव मार्केट दोबारा शुरू होगा, क्योंकि ऑलमोस्ट अभी 120 हो चुका है तो अब इस टाइम एंट्री शायद हमें ना मिले। लेकिन लाइव मार्केट में अगर आप आए हैं और आपको ट्रेड कर रहे हैं तो आपको उस ट्रेड को कैसे हैंडल करना चाहिए, कैसे अपनी पोजीशंस को सिक्योर करना चाहिए और कैसे आपको ये कंफर्म करना चाहिए कि यहाँ पे एंट्री अवेलेबल है या नहीं, ये हम बात करेंगे। तो आपके पास में जो है फिलहाल अभी निफ्टी का चार्ट है। मैं ट्रेडिंग करता हूँ पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे। आपको भी अगर इंट्राडे करना है तो आपको फाइव मिनट से नीचे टाइम फ्रेम नहीं यूज करना, क्योंकि उसके अंदर बहुत ज़्यादा नॉइज होती है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपको ट्रेड लेना कब है और कोई भी ना तो कैंडल ना पैटर्न कुछ भी चीज़ काम नहीं करता। मैं ये नहीं कहूँगा कि पाँच मिनट में पैटर्न्स काम करते हैं, लेकिन इनफैक्ट यहाँ पे ये तो कंफर्म है कि आपको थोड़ा सा क्लैरिटी मिल जाएगा और इसी के बेसिस पे आपके अगले ट्रेड भी होते हैं। तो आपको एनालिसिस करनी है वन डे टाइम फ्रेम पे और आपको जो है ट्रेडिंग करनी है फाइव मिनट पे। अगर आप वन डे से कम करते हैं तो क्लैरिटी इतनी ज़्यादा नहीं मिलेगी मार्केट के ट्रेंड के बारे में। तो चलिए, इस टाइम निफ्टी ट्रेड कर रहा है 17233 के ऊपर। इससे पहले भी मैंने आपको अभी ट्रेड दिया था थोड़ी देर पहले कि हमें सेल करना चाहिए 1730 के अराउंड, 7230 के अराउंड। तो क्यों दिया था, देखिए यहाँ पे मैंने कई बार जो है नोटिस किया, हर बार ये यहाँ पे आके बाउंस कर रहा है और जितनी बार भी ब्रेक कर रहा है एक फॉल आता है। आज भी फॉल आया जब हमने ट्रेड दिया था, मैंने माइनर फॉल इसलिए बोला था कि ये माइनर फॉल रहेगा। वंस अगेन देखिए यहीं से उसने बाउंस किया। अब फिलहाल क्या कर रहा है, ये 250 पे बार बार रेसिस्टेंस फेस कर रहा है। तो हमें ये पता चल गया कि अगर आपको इंट्राडे करना है तो इंट्राडे में 250 का बाय बनेगा इसको ब्रेक करने के बाद में, या यहीं पे हैंडल करने के बाद सेल बनेगा, और नीचे की तरफ 230 के नीचे आपको सेल बनेगा। यहां पे बाई की मैं आपको नहीं कहूंगा क्योंकि यहां से जरूरी नहीं कि हर बार बाउंस किया हो, अगर आप नीचे गिरता चला गया तो काफी बड़ा फॉल भी आ सकता है। देखिए आप 150 का फॉल भी आपको देखने को मिला है। तो 230 is for sell only and from here it is buy. तो आपको दो लेवल मिल गए हैं जिसके बेसिस पे आप अगला ट्रेड डिफाइन कर सकते हैं। अब क्वेश्चन ये आता है कि यहाँ पे अगर 230 पे ट्रेड आ चुका है, ये आ गया, यहाँ पे आया, इनफैक्ट यहाँ भी टच किया है, तो क्या आपको टच होते ही सेल करना चाहिए? The answer is no. कभी भी कोई भी लेवल हो, चाहे वो बाय के लिए हो चाहे वो सेल के लिए हो, आपको कभी भी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए।
ट्रेडर बनना है तो पेशेंस रखें, अपने लेवल को मैच्योर होते हुए देखें। मैच्योर कैसे होता है मैं बताता हूं आपको। जैसे मान लीजिए मैंने आपको 17 टू 30 के अराउंड आपको मैंने कहा सेल करें। अब आपको क्या करना है, पहली बात तो ये लेवल ब्रेक हो जाना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये लेवल आपका ब्रेक हो जाना चाहिए। अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है तो क्या आपको इमीडिएटली एंटर करना चाहिए? The answer is still no. आपको क्या करना है, ब्रेक होने के बाद में 230 के नीचे क्लोजिंग होना चाहिए। पहला पॉइंट है क्लोजिंग बिलो 230। यही चीज आपका ऊपर की तरफ चलेगा तो 250 के ऊपर क्लोज होना चाहिए। पॉइंट नंबर 2, सेकंड कैंडल, जैसे ये क्लोज हो गया ना, तो अब ये आपका कंफर्मेशन ये वाली कैंडल करेगी, ये कैंडल कंफर्मेशन करेगी आपकी। अगर ये कैंडल ने ही बहुत बड़ा रन कर दिया, मान लीजिए 200 तक चला गया, तो आपकी एंट्री फिर भी नहीं बनेगी। तो कंफर्मेशन कैंडल को उसी के आसपास ज्यादा बड़े फॉल के साथ में या ज्यादा बड़े राइज के साथ में क्लोज नहीं करना चाहिए। अगर ये उसी के आसपास लेवल्स हैं तो आपके लिए ट्रेड बनता है। Then you can have a trade, which means you can now sell for it और maybe you can buy for it. और अगर ये जैसे यहां सिचुएशन बना है, कैंडल ने क्लोज किया 230 के नीचे, फिर ये बाउंस कर गया, ये वाला आपका सेकंड कैंडल बाउंस कर गया, which means आपका जो है अभी ये एक अच्छा साइन होता है। It's not a bad sign, it's a sign that you are getting your entry close to entry. जो भी आपको मैंने एंट्री दिया था उसके आसपास आपको एंट्री मिलेगी। अगर इसने वापस 230 पे गया और फिर एक और कैंडल बना और ये कंफर्म हो गया कि ये इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पा रहा है और फिर नीचे गिरना शुरू किया, तो आपके पास में ये थर्ड कैंडल पे, which means after 15 minute you get your entry, और ये एंट्री बहुत ज्यादा दूर नहीं होनी चाहिए आपके 230 लेवल्स के अराउंड। इसी से आपको ट्रेड मिलेगा। इसी तरह से एक और एग्जांपल ले लेता हूं मैं आपके लिए, वो एग्जांपल रहेगा बैंक निफ्टी का। बैंक निफ्टी में पहली बात तो मैंने क्यों आपसे कहा था कि हमारे पास में थर्टी फोर नाइन हंड्रेड के नीचे सेल बनेगा, उसके पीछे का रीजन जानिए, ऐसे कोई नहीं बोलेगा आपको। ये देखिएगा, यहां पे आने के बाद में एक rounding bottom, sorry rounding top, rounding top pattern बना। जैसे मैंने वहां पे, आ, निफ्टी में आपके लिए एक हॉरिजॉन्टल लाइन प्लॉट किया था, तो यहाँ पे राउंडिंग टॉप बना, which means यहाँ पे अब ये बड़ा अच्छा पैटर्न है जो आप देख रहे हैं यहाँ पे, which means ये जो 34,900 के अराउंड इसने कंसोलिडेट किया ना, एक अच्छा साइन होता है कि यहां से आपका जो है स्टॉक दूर नहीं जा रहा। अब इसमें जब भी स्टॉक अपने लेवल पे, जैसे पिछले वाले निफ्टी में भी तीन कैंडल ने एक रेक्टेंगल के अंदर ट्रेड किया था, अगर ये रेक्टेंगल ज्यादा दूर नहीं है, जैसे आप यहां भी देख रहे हैं ज्यादा दूर नहीं है, तो इसको ब्रेक करते ही यहाँ पे दो तीन कैंडल बनती हैं, एक अच्छा साइन है, वहां भी मैंने कहा था ये अच्छा साइन है, और इसके नीचे आप जो है सेल कर देंगे और वापस से अगर ये वापस कभी भी स्टॉक अगर नीचे गिर के वापस भागे उतनी स्पीड से तो आप ऑन कॉस्ट निकल जाएंगे, आप होप के में नहीं बैठेंगे, क्योंकि स्टॉक गिरा है और इमीडिएट बाउंस किया है एक सिंगल कैंडल पे। बिना सोचे समझे, बिना हेजिटेट किए क्विट कर जाएं अपने ट्रेड से, जैसे यहां पे हुआ था, तो आपको क्विट कर जाना चाहिए, क्योंकि ये होती है वी शेप रिकवरी जो काफी स्ट्रॉन्ग भी हो सकती है अगर आप सेल करते हैं। इसी तरह से आपका जो अगर आपने बाय किया है और इमीडिएटली डिप हो गया तो भी आप यहां सेल करके एग्जिट कर जाइएगा, क्योंकि ये वी शेप जो है फेलियर भी आपके लिए रह सकता है। तो आपको हमेशा पहली पॉइंट वापस से आपको बता रहा हूं, पॉइंट नंबर वन, स्टॉक को पहले किसी पैटर्न या किसी लेवल के बेसिस पे पहचानिए। स्टॉक जो पॉइंट नंबर टू, कभी भी ट्रेड अपने लेवल से बहुत ज्यादा दूर जाके मत लीजिएगा, और कंफर्मेशन के लिए एक दो तीन चार पांच जितनी कैंडल लगे कोई जल्दी नहीं है, आपको अगर एक प्रॉपर कंफर्मेशन मिले तभी आपको एंटर करना चाहिए। जैसे हमने आपको दो एग्जांपल दिए कि निफ्टी में स्टॉक नीचे गिरा, हल्का सा ट्रेड किया, उसी के लेवल के आसपास नीचे आया, तो basically it has formed a rectangle. यहां पे देखिए it has formed rectangle and immediately you get a fall also. तो ये आपके इंट्राडे ट्रेड ऐसे ही बनते हैं। और उसके बाद में वी शेप हो गया, तो देखिए मार्केट है, कभी-कभी आपको ये चीज एक्सेप्ट करनी पड़ेगी and immediately you will quit also. बाकी मैं इसी तरह से may be in coming days और आपके लिए वीडियो लेके आऊंगा, जब लाइव मार्केट में हम कोई ट्रेड आपको प्रोवाइड करेंगे तो उसके पीछे की एक्सप्लेनेशन क्या है वो मैं आपसे डिस्कस करूंगा।